अब खबर कोटा जिले से है जहां लोकसभा अध्याक शोम बिर्ला ने लुहावत ग्राम में रविवार को देड़ करोड की लागत वाले तलाब सौंदरी करण कावे का वर्चुल चुलन्यास किया है इसके तहट ही लुहावत सरपंच संजीदा रफीक पठान ने बताया कि खेड़ा पती बालाजी परिसर में आयोजित वर्चुल चुलन्यास समारों में विशुष्ट अति थी पूर्व प्रधान मानवेंद्र सिंग हाडा और राजस्थान सरपंच संग के मुक्य प्रवक्ता पूर्व सरपंच रफीक पठान मौजूद रहे इसके साथी सरपंच रफीक पठान ने बताया कि जो विकास के काव्या धूरे पड़े हुए हैं उन्हें भी पूरा करने के प्रयास किये गए हैं